हलो वीवर्ज, वेलकम टू दा स्टॉलर वर्ड, आज हम आपको सराज दर्शन के पार्टो में ले चलेंगे सराज घाटी की कुछ और बेहती खुबसूरत लोकेशन्स में और रूबरू करवाएंगे आपको यहां की प्रकृतिक सुन्दरता से तथा यहां के कल्चर से तो बनी रही इस वीडियो में अन्त तक साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करना और वीडियो को लाइक करना ना भुलें पिछले वीडियो में हमने आपको दिखाई थी जंजहली की एक खुबसूरत जगहा जो थी जंजहली हेलिपैड जहां से जंजहली घाटी का पूरा नजारा आप लोग देख सकते हैं आज हम लोग बढ़ रहे हैं आगे की और और आपको दिखाईंगे जंजहली के अलावा सराज घाटी की दूसरी और जगहाएं जो की हैं यहां से भी ज्यादा खुबसूरत आप भी अगर जंजहली आने का प्लान बना रहे हैं तो जो सबसे सही समय है वो है अप्रेल से लेकर जून तक और उसके बाद अगस्ट से लेकर नौवेंबर तक इस वक्त आप जंजहली घाटी की सुन्दरता का पूरा आनन उठा सकते हैं जंजहली आके आपको देखने को मिलेंगे सीब के बागीचे भरे भरे देवदार के जंगल और सुन्दर सडकें साथ ही यहां के भोले भाले लोग जंजहली का सुन्दर तथा शांत वाता वरन और यहां के सुन्दर गाओं हिमाचल प्रदेश में अपनी एक अलग ही खासियत रखते हैं यह है सराज का सबसे सुन्दर और प्यारा कॉलेज यहां का नाम है लंबा थाच अगर कोई यहां पढ़ने वाला स्टूडेंट हमारी वीडियो देख रहा हो तो कमेंट जरूर करें बढ़ते बढ़ते हम लोग आगे पहुंच चुके हैं एक बेहत ही खुबसूरत रैस्ट हास में जो की बनाया है हमाचल परदेश जल शक्ती वी भागने इस रैस्ट हास की सुन्दरता अपने आप में ला जवाब है अगर आप ही इस जगहा और इस रैस्ट हास को अपनी ट्रेवल डाइरी में एड़ करना चाहते हैं साथ ही बुक करना चाहते हैं यह रैस्ट हास तो आप ही कॉंटेक्ट कर सकते हैं हिमाचल प्रदेश चल शक्ती विभाग के डिवीजन थुनाग में जहां के इंजिनियर्स आपको इस रैस्ट हास की बुकिंग में मदद करेंगे तो चलिए बढ़ते हैं आगे की और हमारी अगली मन्जिल होने वाली है सराज घाटी का एक बेहत ही खुबसूरत पार्क मनरेगा के तहट यहाँ पार्क प्रदेश में ही नहीं देश में भी बहुत लोग प्रियो हो चुका है क्यूंकि यहाँ पार्क अपने आप में देश का पहला मनरेगा पार्क बन चुका है यहाँ हजारों बच्चे स्कूल के और कॉलेज के पिकनिक मनाने वीकेंड में अक्सर आते हैं आज जब हम लोग इस पार्क में आए हैं तो यहाँ एक बहुत ही बड़ा मेला लगा हुआ है मेला यहाँ की माता बगला मुखी के द्वार में यहाँ पार्क मां बगला मुखी के द्वार के आसपास ही बनाया गया है यहां देवदार के बड़े बड़े पेल और हरी भरी खास तथा एक सुन्दर सी सड़क जिसके बीचों बीच जब भी हम लोग गुजरते हैं तो मन को मंत्र मुग्ध कर देने वाला कुछ एहसास होता है पहाडी लोग बहुत ही ज्यादा महनती होते हैं ज्यादा तर समय ये लोग अपने काम में ही व्यस्त रहते हैं ऐसे में यहां ये मेले लोगों को आपस में मिलाने का काम करते हैं लोग अपना काम छोड़के इन मेलों में जरूर आते हैं और साथ ही अपना शीश मातारानी के दरवार में जुकाते हैं इस पार्क के में गेट से अंदर एंटर होते ही अंदर का विशाल पार्क हमें दिखाई देता है सबसे पहले हम लोग चलते हैं मां बगला मुकी के दरवार में अभी जो आपको दिख रहा है मंदिर यहां दशकों पूराना मां बगला मुकी का मंदिर है जहां मां बगला मुखी अपनी देवियर शक्ती के रूप में विराज मान है आज हम आप लोगों को सराज के कल्चर से रूप रूप करवाएंगे हजारों लोग यहां आके इस मेले में सामुषिक नरित्य में भाग ले रहे हैं और हर्शों उलास के साथ आनन्द ले रहे हैं बच्चों से लेके बुढ़े तक इस नरित्य में भाग ले रहे हैं वर्षों से यह लोग पीड़ी तर पीड़ी इस परंपरा को संजोए हुए हैं और आगे बढ़ा रहे हैं कि अच्छा रहे हैं और आगे बढ़ा रहे हैं मा बगला मुखी के इस पवित्र मेले में सराज घाटी के कुछ प्रतिष्ठित देवता मजूद है जिन्हें मा बगला मुखी ने सादर आमंत्रित किया है जिन में यहाद देवता अभी जो आपके सामने दिख रहे हैं यह है देव मतलोडा जो कि इस घाटी में बहुत ही पूजनी है इसी तरह से तीन दिन तक यहाँ हजारों लोग यू ही जोमते और नाचते रहेंगे आपने अभी तक इस घाटी और मन्रेगा पार्क का दीदार नहीं करा है तो अपनी फैमिली के साथ यहां जरूर आएं आज की इस वीडियो में हमने कोशिश की आप लोगों को सराज घाटी के कल्चर से रूबरू करवानी की आपको यह वीडियो कैसी लगी हमें जरूर बताएं साथ ही हमारी चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें पेस्बुक पे हमारे चैनल को फालो करें और वीडियो को शेयर करते रहें